खरगौन शेहर में कसराओद रोल इस्तित नौगरा मेदान पर दो द्यूसी इस्तेमा का जिन क्या गया इस्तेमा में जीले सहीट परदेश भर से काफी संख्या में लोग शामिल हुए थे युवाओं सिक्षित वर्ग के अलावा मुख बधीरों के लिए अलग से बयानात किये हाजी शमीम जिलानी ने बताया कि इस्तेमा का उदेश इंसानियत को जिन्दा रखना समाज में भाईचारा बना रहे युवापिडी इसलाम के सही मकसद को समझे उस पर अमल कर शांती भ क्रेडित किया इसमें समाज के उलेमाओं ने लोगों को दिन की बाते बताई जिलानी ने बताया इस्तेमा से इंसान का जीवन बिल्कुल बदल जाता है जब तक इस्तेमा किये जाते हैं तब तक तमाम लोगों का खाना पीना सोना सब यहीं होता है इस्तेमा गाह में दाखि सिखने सिखाने का दोड सतत चलता रहता है आखरी बयान और दुआ मुलाना जफर सहाब पूना वालोने की बियूरो रिपॉर्ट खरकों इस मेहनत है इस मेहनत से खुद इस्तिकामत होगी एक चीज़ तो यह है कि हम सब नियत करें कि इन्शाओ लादिन के काम को मौत बक्त करेंगे ईन्शाओ बुलो इन्शाओ जफर का। नमाजों का खास इहत्वाद जमाठ की चामाज कोई हल्की चीज़ नहीं है हर मुसल्मान जमाज से नमाज पढ़ने को जरूरी समझे मेरी जमाठ कभी मैं जाए मेरी जमाद कभी न रहे इसका इहत्माम किया जाए अम्मी जान अज़ते आईशा रजी लाना से कुछ लोग आए और कहते हैं कि अम्मी जान ये बताए कि आपकी आखरी बीमारी का वक कैसा था तो कहती है जब आप जिन्दगी के आखरी इससे में आप बीमार हुए तो आपके मुबारक सेल पर पट्टी बंदी हुई है और आप इतने बीमार है कि आप पर बार बार गशी होती है और इशा की नवास का वक्त है और सहाबा मस्जीद में है अल्ला के नवी का इंतजा कर रेये है आप के मसले पे कोई ख़ड़ा नहीं हो सकता आपको होँचा है आपने फरमया असल्ल translate कि लोगोने नमास पड़ी लोग केते है हुम यंत्दिरोनकَ या रसुलाओ आपका वो आपका इंतजा कर रेये है मेरे लिए पानी रखो आप में वही बैंक की घुसल फर्माया कि आप में हिम्मत पेदा हो जाए मस्जिद जाने की लेकिन अपनी जगा से हुटने से पहले आप फिर बेहोश हो गए फिर आप में है आप में पुछा सल्लाव आलेही वसल्म क्या लगों नमाज पड़ी का नहीं वो आपका इंतजार के रहे है आप में फर्माया मेरे लिए पानी रखो आप में दुबारा खुसल किया आप में सेबारा खुसल किया जब आप तीन बार बेहोश हुए तो च्छोती बार आप को ऐसे लगा क्या आप अपनी जगा से उटके मस्जिद नहीं जा सकेंगे आप में फर्माया मुरू अबाबाकर आई उसल्ली विन नास क्या अबुबाकर को को हो लोगों को नमाज पड़ाएं अम्मीजान कहती है दूसरे दीन आपकी बीमारी में तक्वीफ हुई आदमी जब बीमार होता है तो इंतिकाल से पहले एक सहथ होती है इंतिकाल से पहले जो सहथ होती है इसको मौत की सहथ कहते है आप अच्छे हो गए अम्मीजान कहती है आप दो सहाबा के सहारे अज़त यारियो अबबास अदियल्लाह अनुमा इनके सहारे आप चल नहीं सकते थे आपके मुझारफ पहल जमते नहीं थे आप इस हाल में मस्जिन में तश्रीफ लाए जिन्दगी के आँखरे दिन भी आपने जमात की नमाज नहीं छोड़ी आपने जमात से नमाज पड़ी और अपनी उम्मत को बताया जमात छोड़ने की चीज़ नहीं है छोड़े छोड़े बहानों से गाहत की वज़े ये इस्तिमा हर साल होता है लेकिन पूरे जिले के अंदर अलग अलग जगाव पर होता है जैसा पिछली बार बाल समत के हुआ था लाग डाउन के बाद फिर अभी इस्तिमा हो रहा है ये और विगत वर्सों में भी यहाँ पर मेला ग्राउन के ओपर इस्तिमा हुआ था असल में इसका मकसद होता है इंसानियत को जिन्दा करना मतलब इसलाम के अंदर क्या चीज़ है वो सारे लोगों के बीच में आए जो इंसानियत का सबक देती है और उससे इंसानियत जिन्दा होती है उस इंसानियत को जिन्दा करना इसका मकसद होता है कि लोगों के अंदर रहन सें के इतिवार से भाई चारा पैदा हो और पूरी दुनिया के अंदर जो है पीसफुल दुनिया हो पूरी दुनिया के अंदर जो है माहोले सब बने बिल्कुल भाई चारे वाला इसी के लिए ये इस्तिमात होते है वहां काशे लोग आ है इस इश्तमा में पुरा खर्गॉन जिला इसके अंदर है लेकिन यहां पर जैसे अभी एक इश्तमा और गोगावा में कल से शुरू है कुछ आदा वहां कर दिया आदा यहां की भीड़ कम हो जाये लेकिन इसके बाद भी यहां पर काफी तादाद में भीड़ थी जैसे धार और महू इंदोर जाबवा यहां के भी कुछ लोग तश्रीब लाए थे लेकि ज्यादा तर लोग जो है अपने शेहर के लोग थे तो यहां पर हजारों की तादाद में लोग आए हैं और यहां पर इनका सारा इंतजाम भी रेता है सब अपना जान अपना माल लेकर आते हैं यहां पर जो खाना भी बनाया जाता है वो भी बाकाइदा टिकेट से होता है पास होता है उसका और उसके अंदर भी सब अपने अपने पेसे से अपना खाना खाते है इनका सब इंतजाम होता है इनके नहने का इनके लिए वजू का नमाज का सारा इन्तजाम होता है. यह दो दिन का इस्टिह इस्तिMMा के जरीए से यही संदिध है कि हर इनसान को इस दुनिया के अंदर रहना जा जा है. कि वो इसलाम के नियमों को इतला फालो करे और अपने जिन्दगे में लाने की फिकर करे कि इसलाम के सारे खौानिन ऐसे हैं कि जिसके जरीय से पूरी दुनिया के अंदर चेन अमन सुकून कायम होगा उसको गलत व्याक्षा लोग कर देते हैं इसकी वज़े से इसलाम सही उनके सामने नहीं आता असलाम यही है कि इतना सारा हुजूम है लेकिन बिलकुल सुकून और चेन के साथ भाई चारे के साथ सब एक साथ रेते हैं एक साथ सारे काम होते हैं लेकिन किसी तरह की कोई तकलिफ नहीं आती और पूरी दुनिया के अंदर इस इन इज्टमाद के जरीयर से पूरी दुनिया के अंदर इस बात को भी जो है पहुचाना मकसद होता है के पूरी दुनिया जो है इसलाम को जान ले कि इसलाम क्या है और इसलाम की जो बाइला से वो क्या है कि हमारे आका, हज़रत मुछमद मुस्तोई S.W. जो दीन को लेकर आए हैं, वो दीन हर इनसान के जिन्दगी में, उन्होंने खुद अपने जिन्दगी से दिखाया, कि मेरी जिन्दगी कैसी है, बस ऐसी जिन्दगी सब की बन जाए, और उनी की जिन्दगी को फालो करने के ल उन्होंने मतलब यहां पर जो है सुबा फजर में भी बात हुई इसी तरह से इजुकेटर्ट तपके के लिए अलग से एक प्रोग्राम हुआ वो भी सुबा में हो गया था इसके बाद इस्टुडेंट के लिए अलग से एक प्रोग्राम हुआ इसी के साथ जो गुंगे बहरे होते हैं उनके लिए भी अलग से नसिस्त रखी थी याना उनके अंदर भी बात भी उनको भी दीन को समझाया गया और चे नमन सुकून पूरी दुनिया में चे नमन सुकून काइम हो जाए इसके लिए भी दूआ भी हुई, काफ़ी लंबी दूआ हुई, काफ़ी लोगों ने रो रो कर दुन Ihrer के अंदर चैन अमन सुकुन और खासतोर से हमारे बुलक में और खासतोर से हमारे शहर के अंदर चैन अमन सुकुन पाइम रहे इसके लिए दूआ की कहिए। हाजी शमीम जी लानी थरवोन